Hello friends, welcome wireless IQ classes में। दोस्तों आपको पता होगा मैं Minitya पब्लिकेशन पूरी बुक सॉल्व करा रहा हूँ। ये आपका टॉपिक कौन सा है? classification. ये कौन सा है? पार्ट सिक्स। मैंने part5 अपलोड कर दिए, प्लेलिस्ट बनी, आप जाके उसको देख सकते हैं। और दोस्तों अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। और दोस्तों बहुत सारी मैंने वीडियो बनाई है, एच डी पब्लिकेशन मैथ भी सॉल्व कराई, आप जाके वो भी देख सकते हैं। जीएस के बहुत सारे बनाए हैं ट्रिक वाइज टॉपिक वाइज, तो आप वो भी जाके देख सकते हैं। चलिए फिर आज का क्वेश्चन स्टार्ट करता है। पांच पार्ट हो गए थे, आपका ये छठा पार्ट है, ठीक है। आपके 65 क्वेश्चन हो गए थे, आज 66 है। दोस्तों यकीन मानिए आप पूरी बुक लगाइए मेरे साथ, आप अपने आप को बिल्कुल बेस्ट पाओगे, बिल्कुल अलग पाओगे। पाँच छः क्वेश्चन लगाने से कोई फ़ायदा नहीं होता है एक टॉपिक। अगर आप एक टॉपिक से 100 या 200 क्वेश्चन लगा लेते हैं तो बहुत ही आपकी बेस्ट रीजनिंग होगी दोस्तों, यकीन मानिएगा आप मेरा। ठीक है दोस्तों, पैंसठ नंबर तक हो गए थे, छाछठ नंबर स्टार्ट करते हैं आज से। फिर बताइएगा छाछठ नंबर राइट आंसर क्या होगा? शिक्षक, प्राचार्य, छात्र और व्याख्याता। तीन सेकंड मिलते हैं, बताइएगा इसका राइट आंसर क्या होगा। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, इजी भी है। राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? छात्र। क्यों? शिक्षक आपका दोस्तों ये भी आपको छात्र को सिखाता है। प्राचार्य जो आपके स्कूल में प्रिंसिपल होते हैं उनको प्राचार्य भी बोला जाता है, ये भी आपको सिखाता है। व्याख्याता भी आपको छात्र को ही सिखाता है। तो ये राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? छात्र। समझ गए होंगे। अगला देखिए सिक्सटी सेवन नंबर, गान, लिखावट, गायक और संगीत। बहुत ही बेस्ट क्वेश्चन है, बताइएगा राइट आंसर इसका क्या होगा। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों, ये आपके S S C, S S C C G L दो हज़ार बीस के एग्ज़ाम में आया था, जो आपका मार्च में हुआ था। इसका राइट आंसर क्या होगा? गायक। क्यों? ये दोस्तों एक इंसान होता है जो गाना को गाता है। ये दोस्तों क्या है? ये सभी क्रियाएं हैं। लिखावट भी एक क्रिया है, संगीत भी एक क्रिया है, गान भी एक क्रिया है, लेकिन गायक ये एक व्यक्तिगत है और ये लिखावट कोई व्यक्तिगत नहीं है, कोई भी लिख सकता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? गायक। अगला क्वेश्चन है सिक्सटी एट, पृथ्वी, शनि, बृहस्पति, चंद्रमा। बहुत ही बेस्ट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर बताइएगा दोस्तों। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चंद्रमा। क्यों? क्योंकि चंद्रमा आपका एक उपग्रह है। किसका? पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह है चंद्रमा। और ये सब क्या हैं? ग्रह हैं, पृथ्वी, शनि, बृहस्पति। आपको दोस्तों एक चीज़ और बता दूं, शनि उपग्रह के सबसे ज़्यादा उपग्रह हो गए हैं। सबसे अधिक उपग्रह, सबसे अधिक, ये आपका जीएस का क्वेश्चन है, सबसे अधिक उपग्रह। इससे पहले किसके थे? बृहस्पति के थे, लेकिन अभी खोज लिए गए हैं न्यू, तो सबसे अधिक अब किसके हो गए हैं? बृहस्पति। या अपना आप क्वेश्चन अपडेट कर लीजिए, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सैटर्न, शनि। समझ में दोस्तों? और ऐसे कौन से दो उपग्रह हैं जिनके पास उपग्रह नहीं है? ऐसे कौन से दो उपग्रह हैं जिनके पास उपग्रह नहीं है? ये भी आपका क्वेश्चन बहुत पूछता है। कौन से हैं? बुध और शुक्र। बुध, मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ, आप पढ़ लीजिएगा, बुध और शुक्र। जीके भी आपको मैं इसी के साथ बता देता हूँ, ठीक है। तो इसके लिए दोस्तों एक लाइक तो बनता है। अगला क्वेश्चन है सिक्सटी नाइन, दरवाज़ा, गेट, मेज और खिड़की। इसका राइट आंसर बताइएगा, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, ये तो इजी भी है, बताइएगा इसका राइट आंसर क्या होगा? मेज। ये दोस्तों घर के बाहर लगते हैं और ये सब बंद करने के लिए होता है, घर को छिपाने के लिए। ये तो दोस्तों मेज घर के अंदर रखी जाती है, मेज जैसे मैं आप बैठ के खाना वाना खाते हैं और पढ़ाई भी करते हैं। अगला है सत्तर नंबर, रंगून, दिल्ली, कलकत्ता, बगदाद। बहुत ही बेस्ट क्वेश्चन दोस्तों, इसका राइट आंसर बताइएगा, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कलकत्ता। इसका राइट आंसर क्या होगा? कलकत्ता। क्यों? क्योंकि बगदाद किसी देश की राजधानी है, दिल्ली किसी देश की राजधानी है, रंगून किसी देश की राजधानी है। रंगून दोस्तों बर्मा की राजधानी हुआ करती थी पहले, जो कि अब नया नाम क्या हो गया? म्यांमार। तो इससे पहले उस देश का नाम था बर्मा और उसकी राजधानी क्या थी? रंगून। भारत की राजधानी आपको पता है दिल्ली। बगदाद किस देश की राजधानी है? आप अपने कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा कि बगदाद किस देश की राजधानी है। थोड़ा बहुत मैं बताता हूँ जीएस, थोड़ा बहुत आप कमेंट में बताइएगा। समझ गए होंगे, बहुत ही बेस्ट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, सेवेंटी वन नंबर क्वेश्चन है, भारत, म्यांमार, नेपाल और लाहौर। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन दोस्तों, इसका राइट आंसर बताइएगा। भारत, म्यांमार, भारत, म्यांमार, नेपाल और लाहौर। इसका राइट आंसर क्या होगा? लाहौर। क्यों? भारत देश है, म्यांमार देश है, जो वही इसका पुराना नाम बर्मा था। ये भी पूछता है कि इसका पुराना नाम बर्मा, किन देश का नाम पुराना नाम बर्मा था? तो म्यांमार। नेपाल भी एक देश है। लाहौर क्या है? ये नल्ला पाकिस्तान का एक शहर है, तो आप याद करिएगा लाहौर। अगला है बहत्तर नंबर, सूरज, बादल, चांद, पृथ्वी। सूरज, बादल, चांद, पृथ्वी। बताइएगा इसका राइट आंसर क्या होगा?
बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। राइट आंसर इसका क्या होगा दोस्तों? बादल। क्यों? ये आपके सौर मंडल के पार्ट हैं, सूरज, चांद और पृथ्वी। बादल आपके पृथ्वी के अंदर ही आता है, इसलिए राइट आंसर क्या होगा इसका? बादल। वो सब सौर मंडल के पार्ट हैं, ये सौर मंडल का भाग नहीं है। अगला क्वेश्चन है चूहा, सेवेंटी थ्री नंबर, चूहा, गाय, कौवा और सुअर। बताइएगा राइट आंसर इसका क्या होगा दोस्तों? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर क्या होगा? कौवा। कौवा जो कौ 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 सुबह करता है, जब सुबह सुबह बोलता है तो कोई कहता है कि आज मेहमान आने वाले हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है, वो सब लोग केवल बोलते हैं, कोई भी नहीं आता है। और इस टाइम को कोरोना चल रहा है तो कोई भी आए भी ना तो भी ज़्यादा अच्छा है। अगला देखिए सेवेंटी थ्री नंबर, उसका राइट आंसर क्या होगा? कौवा। क्यों? ये आपका पक्षी है, ये सब बाकी आपके क्या हैं? पशु हैं। राइट आंसर समझ गए होंगे, कौवा। अगला देखिए चौहत्तर नंबर है शेर, कुत्ता, भेड़िया, गीदड़। बढ़िया क्वेश्चन दोस्तों, शेर, कुत्ता, भेड़िया, गीदड़। इसका राइट आंसर बताइएगा। इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? कुत्ता। क्यों? ये मांसाहारी है शेर, भेड़िया मांसाहारी है, गीदड़ भी मांसाहारी है। कुत्ता क्या है? ये आपका शाकाहारी और मांसाहारी दोनों है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? कुत्ता। समझ गए होंगे। अगला देखिए सेवेंटी फाइव नंबर, ये आपका लास्ट क्वेश्चन है। ये आप मुझे होमवर्क में इसका आंसर कमेंट करके बताइएगा। जिसका आंसर सही होगा उसके कमेंट करके मैं रिप्लाई करके यस लिख दूंगा, जिसका गलत होगा मैं नो लिख दूंगा। तो आप लोग समझ जाइएगा इसका राइट आंसर क्या है, और मैं इसका राइट आंसर भी कमेंट बॉक्स में ही पिन करा दूंगा। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत मेहनत लगती है दोस्तों इस तरह के वीडियो में, तो प्लीज़ इसे शेयर ज़रूर कर दीजिएगा अपने दोस्तों को, और मेरे साथ आज ही जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ओके, धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।